सभी लोगों का स्वागत करते हैं, सभी नए और पुराने लोगों का इस ऑनलाइन मीटिंग में। और परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि परमेश्वर ने, हमारे प्रभु यीशु मसीह ने हमें ऐसा अवसर दिया आज कि हम इकट्ठा हो सके और प्रभु की आराधना गीतों के द्वारा कर सके। अभी हम पवित्र शास्त्र में से कुछ बातों पर ध्यान करेंगे और पवित्र शास्त्र का अध्ययन के द्वारा हम परमेश्वर को, हमारे प्रभु को पहचान सकेंगे और हम अपने आप को भी पहचान सकेंगे। पिछले कुछ हफ्तों से हम अलग-अलग विषयों को लेकर अध्ययन कर रहे थे और जो लोग प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करते हैं, यानी जिन लोगों ने इस बात को एहसास किया आ, कभी ना कभी कि वो पापी थे और उस समय उन्होंने इस बात का अंगीकार किया कि यीशु मसीह उनके पापों के लिए क्रूस पर अपना जीवन दिया था। और जितने लोगों ने ऐसा विश्वास किया उनके लिए भी, और जिन्होंने अभी विश्वास नहीं किया लेकिन अभी विचार कर रहे हैं उनके लिए भी ये बातें जरूरी है। और मुख्य रूप से हम चार किस्म की बातों का अध्ययन करते रहेंगे इन मीटिंग्स में, क्योंकि ये सभी के लिए जरूरी है। सबसे पहले हमें, हम सबको ये मालूम हो जाना चाहिए और अच्छी तरह मालूम हो जाना चाहिए कि परमेश्वर ने, यीशु मसीह ने हमारे लिए क्या किया है। क्योंकि जब हमें ये मालूम चल जाता है कि यीशु मसीह ने हमारे लिए और पूरी मानव जाति के लिए क्या किया है, उसकी सहायता से, उस जानकारी की सहायता से हम धन्यवादित रह सकते हैं, हम धन्यवादित रह सकेंगे, हम थैंकफुल रहेंगे। और थैंकफुल रहना हमारे लिए बहुत ही जरूरी है, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही जरूरी है मन से थैंकफुल रहना। और जब हम इन बातों पर मनन करते हैं, विचार करते हैं कि यीशु मसीह ने हमारे लिए क्या किया या मेरे लिए क्या किया है यीशु मसीह ने, उन, उन, उसके द्वारा मैं स्वयं धन्यवादित रह सकता हूं और हम, हम सभी लोग थैंकफुल रह सकेंगे जब हम इस बारे में विचार करेंगे। और जब इन बातों पर जो यीशु मसीह ने हमारे लिए किया है जब हम विचार करते हैं तो हम सिर्फ धन्यवादित नहीं, हम प्रभु की स्तुति करना शुरू करेंगे, प्रभु की आराधना करना शुरू करेंगे और ये सब काम हम हमारे द्वारा होते रहेंगे।
इसके अलावा एक दूसरी बात भी हमें मालूम हो जानी चाहिए, और वो यह है कि यीशु मसीह आगे हमारे लिए क्या-क्या करेगा, यानी वर्तमान समय में, इन दिनों में और आने वाले समयों में यीशु मसीह हमारे लिए क्या-क्या करेगा। और हम बीच-बीच में इस बारे में भी अध्ययन करेंगे, क्योंकि ये इस जानकारी से हमें मालूम चलेगा कि हम प्रभु से किन बातों की उम्मीद रख सकते हैं। और ये जानकारी जो है हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में, हमारी रोजमर्रा की प्रार्थनाओं में भी हमारी सहायता करेगी, क्योंकि हमें मालूम होगा कि हम प्रभु से क्या मांग सकते हैं और क्या नहीं मांग सकते। और विशेष करके हम जब, जब हम मुश्किलों से निकलते हैं, जब हम कठिन समयों से निकलते हैं, तो हमें ये जानकारी सहायता करेगी कि हम, प्रभु हमारे लिए क्या करेगा और क्या नहीं करेगा, और उसके आधार पर हम अपने जीवन को आगे चला सकेंगे। तीसरी बात जो हमें मालूम हो जाना चाहिए वो ये है कि अब हमें क्या करना चाहिए और हमें क्या नहीं करना चाहिए। हमने यीशु मसीह के कामों के विषय में जान लिया, हमने यीशु मसीह के उस, उन, उन बातों को या उस महान बलिदान को स्वीकार किया। उसके बाद अब हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। उदाहरण के लिए पिछले संडे मैंने आपको बताया था कि हमें क्या करना चाहिए। हमें अपनी सारी चिंताएँ जो है परमेश्वर के हाथों में सौंप देना चाहिए। उस पर हमने थोड़ा सा अध्ययन किया था। उसके बाद मैंने आपको, आपसे एक छोटा सा, छोटा सा काम करवाया भी था, हम सबने मिलके किया। और उसके बाद मैंने आपको कहा था कि इस पूरे हफ्ते ये काम, जब भी आपके पास कोई चिंता आए तो आप इसी रीति से करना, और मुझे उम्मीद है कि आप सबने ऐसा किया ही होगा और करने के बाद आपको उसका परिणाम भी मिला होगा। उस, उसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। तो हमें ये मालूम होना, हो जाना चाहिए कि परमेश्वर ने हमारे लिए क्या किया है, और परमेश्वर, दूसरी बात परमेश्वर हमारे लिए क्या करेगा, तीसरी बात हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। और चौथी बात ये भी जरूरी है, हमें ये मा-, ये भी मालूम हो जाना चाहिए कि यीशु मसीह पर विश्वास करने के कारण हम अब कौन है, हम में क्या परिवर्तन आया है और हमारे आ-, आने वाले समयों में हमारे साथ क्या-क्या होगा, या इस वर्तमान जिंदगी में हम कैसे अपने जीवन को चलाएँगे, वो इस बात पर निर्भर है कि अब हम क्या बन गए हैं। इस बारे में हम अध्ययन करेंगे। और एक बार बीच में एक बार मैंने आपको थोड़ा सा इस बारे में बताया था कि पवित्र शास्त्र ये सिखाता है कि यीशु मसीह पर विश्वास करने के कारण हम एक नई सृष्टि है, यानी हमारी पहचान बदल गई है या फिर नहीं हो गई है। हमारी पुरानी पहचान अब खत्म हो गई, हमारे पास अभी एक नई पहचान है, स्वर्ग से मिली हुई एक पहचान है, उस पहचान में हम चलेंगे। तो मुख्य रूप से हमें चार तरह की या चार किस्म की बातों पर अध्ययन करने की जरूरत है और हर बार जब हम इकट्ठा होंगे इनमें से किसी ना किसी एक बात पर हम विचार करेंगे और ऐसा करके हम हर रीति से प्रभु में मजबूत होंगे और हम अपनी जिंदगी में सफलता प्राप्त करेंगे, हम विजयी होंगे। We shall always be successful as believers और followers of Jesus. अभी हम पवित्र शास्त्र में चलते हैं, बाइबल खोलते हैं। नया नियम में एक पुस्तक है यूहन्ना की पत्री। ये बाइबल के ऑलमोस्ट आखिरी हिस्से में आपको ये पत्री मिलेगी, प्रकाशित वाक्य से पहले है यूहन्ना की पहली पत्री, उसका तीसरा अध्याय, the epistle of John, the first epistle of John chapter three. यूहन्ना की पहली पत्री का तीसरा अध्याय। अब मैं रुक जाता हूँ, आप अपने बाइबल्स, अपने स्मार्टफोन्स, जिसमें भी आपके बाइबल है, आप खोल सकते हैं। और मैं चाहूँगा कि आप, अगर आपके पास बाइबल है तो आप खोलिए और देखिए, क्योंकि हम एक विशेष बात पर आज अध्ययन करेंगे और ये हमारी पहचान को लेके है। मैंने आपको शुरुआत में बताया था ना कि चार तरह की बातें हमें मालूम हो जानी चाहिए और कभी-कभी अध्ययन में हम चारों बातों को एक साथ देखेंगे और कभी-कभी एक बात पर ध्यान करेंगे। आज मुख्य रूप से हम अपनी इस नई पहचान के बारे में चर्चा करेंगे। इस पत्री में तीसरा अध्याय में पहला पद को हम पढ़ते हैं। इसमें लिखा है, देखो पिता ने हमसे कैसे प्रेम किया है कि हम परमेश्वर की संतान कहलाए और हम है भी। और क्योंकि यहाँ पर परमेश्वर हमसे कहता है देखो, तो हमें ध्यान से देखने की जरूरत है। और मैंने आपको एक बार बताया था कि पवित्र शास्त्र में कुछ ऐसे शब्द पाए जाते हैं जिसको पढ़ते ही हमें थोड़ा सा रुक जाना चाहिए, क्योंकि वो शब्द इतना गंभीर है कि उसके बाद जो बातें बताई जाती है वो इतनी गंभीर है कि हमें बहुत ध्यान से उन बातों को देखने की और समझने की जरूरत है। तो जब परमेश्वर कहता है कि देखो, हमें देखना चाहिए। अगर आप चश्मा लगाते हैं तो चश्मा निकाल के साफ कर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार चश्मा में धूल वगैरह पड़ी होती है, तो अच्छी तरह साफ करके आपको पढ़ना चाहिए, देखना चाहिए और रुमाल लेके आपको अपना पसीने वगैरह पोंछ लेना चाहिए ताकि आप साफ रीति से देख सके। लेकिन यहाँ पर जो देखने की बात है, ये इस कागज में देखने के लिए नहीं है, इस किताब में देखने के लिए नहीं है।
मन में देखने के लिए, अंदरी आपके मन में जो आँखें हैं उन आँखों से आपको देखने के लिए, यानी उस बात पर विचार करने के लिए आपको कहा जा रहा है। और वो कौन सी बात पर आपको विचार करना है कि पिता ने हमसे कैसे प्रेम किया है। हमारे स्वर्गीय पिता ने यानी परमेश्वर ने हमसे किस प्रकार का प्यार किया है, किस तरह का प्रेम परमेश्वर हमसे किया है, इस बात पर परमेश्वर कहता है कि विचार करो, ध्यान करो, मनन करो। और इस, इसका मतलब हमें बैठ के सोचना चाहिए। कभी-कभी दो तीन मिनट लेके हमें सोचना चाहिए, और जब हम सोचना शुरू करेंगे हमें कुछ बातें समझ आएँगी परमेश्वर के प्यार को लेके। और यहाँ पर आपको विशेष रूप से इस बात पर बताया जा रहा है या जोर दे रहा है कि परमेश्वर ने हमसे कैसा प्रेम किया है कि हम परमेश्वर की संतान कहलाए। सोचिए इस बारे में कि आपने और मैंने, और ये बात हम सबके लिए है जिन्होंने यीशु मसीह के उस बलिदान को स्वीकार किया। परमेश्वर कहता है कि आप और मैं आज परमेश्वर की संतान है, यानी परमेश्वर इस संसार का सृजनहार परमेश्वर जिसने इस पूरे ब्रह्मांड को बनाया, वो हमें अपने बच्चे कहते हैं। कितनी बड़ी बात है, इस बारे में सोचिए। और ये उनके लिए भी है, उनके लिए अभी सिर्फ जानकारी है जिन्होंने अभी नहीं माना, जो अभी सोच रहे हैं, वो, वो उनके लिए ये जानकारी है कि वो भी इस ग्रुप में, इस दल में आ सकते हैं। जस्ट जब वो विश्वास करेंगे, ये बातें उन पर भी लागू है, उनके लिए अभी जानकारी है या परमेश्वर की ओर से एक इनविटेशन है। लेकिन हम सबके लिए जिन्होंने विश्वास किया, हम तो परमेश्वर की संतान बन चुके हैं। और ये कितनी बड़ी बात है। परमेश्वर चाहता है कि हम इस पर विचार करें, इसलिए बाइबल में लिखा है कि देखो, इस बात की ओर देखो, इस बात की ओर देखते हुए विचार करो और तब समझ आएगा। जरूरी नहीं है कि आपको पूरी तरह से सब कुछ समझ आए, लेकिन कुछ बातें, कुछ आपको समझ आएगा इस, इस, इस बात को लेके कि परमेश्वर मुझसे और आपसे कितना प्यार किया है और अभी करता भी है और करता रहेगा, क्योंकि पवित्र शास्त्र में से हमने इस बात पर भी अध्ययन किया है कि वो कभी बदलता नहीं है। वो कल, आज और हमेशा तक एक सा है, एक जैसा है, कभी बदलता नहीं। इसलिए जिस परमेश्वर ने हमसे आज तक प्रेम किया वो आज भी करेगा और फिर आने वाले दिनों में भी वो करता रहेगा। उसका प्यार कभी बदलता नहीं है, इसलिए हम उसके प्यार पर भरोसा कर सकते हैं, उस पर हम डिपेंडेंट हो सकते हैं, क्योंकि वो प्यार हमेशा स्थिर है और वो हमारे कामों पर आधारित नहीं है।
और परमेश्वर चाहता है कि हम इस बारे में विचार करें, क्योंकि इसमें हमारी पहचान है। हम पहले इस दुनिया के लोग थे, यानी सिर्फ परमेश्वर की सृष्टि में हम आते थे। इस संसार में जितने भी मनुष्य मानव है, जितने भी लोग पाए जाते हैं, वे सारे के सारे परमेश्वर की सृष्टि है। लेकिन उनमें से जितनों ने यीशु मसीह के उस बलिदान को ग्रहण किया, उनके लिए परमेश्वर कहता है कि ये मेरी संतान है। जिन्होंने अभी यीशु को नहीं माना, वो अभी तक केवल सृष्टि है परमेश्वर की, लेकिन संतान का दर्जा उनको नहीं मिला है। लेकिन मिल जाएगा जब वो इस बात पर ग्रहण करेंगे। तो हम इस बारे में थोड़ा सा आज विचार करते हैं। यहाँ पे लिखा है कि हम संतान कहलाते हैं, और सिर्फ इतना ही नहीं कि हम संतान कहलाते हैं, इसमें आपको बताया गया है कि और हम है भी। और मैं चाहूँगा कि आप जहाँ पर भी इस समय हैं, चाहे आप बैठे हो या खड़े हो या जिस पोजीशन में भी आप हो, जो जिन तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है, मैं चाहूँगा कि आप इस बात को एक बार जोर से कहें अपने लिए कि मैं पर, अगर आपने यीशु मसीह के उस बलिदान को स्वीकार किया है तो आप बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ ये बात कह सकते हैं कि मैं परमेश्वर की संतान हूँ। एक बार आप अपने आप को बोलिए, मैं परमेश्वर की संतान हूँ। I am a childofGod. और आपके साथ और भी कोई बैठा है तो आप एक दूसरे को कह सकते हैं, अगर आपने यीशु मसीह के उस काम पर विश्वास किया है, ग्रहण किया है, तो उस विश्वास के नाते आप परमेश्वर की संतान हैं और एक दूसरे को भी आप कह सकते हैं। नहीं तो कम से कम अपने आप को बताइए कि मैं परमेश्वर की संतान हूँ, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि आप इस बात पर तवज्जो दें, आप इस बात पर ध्यान करें। और इस बात को वो दोहराता है कि एक बार वो कहता है कि देखो परमेश्वर ने हमसे कितना प्यार किया है कि हम परमेश्वर की संतान कहलाए। फिर वो कहता है कि और हम है भी। एक अश्योरेंस, एक, एक आश्वासन वो देता है कि हम हैं, हमें बिल्कुल भी जरा सा भी शक करने की जरूरत नहीं है। यानी परमेश्वर ने हमें इतना बड़ा दर्जा दिया है, इतना, इतना बड़ा एक पदवी है या एक टाइटल हमें मिला है कि हम परमेश्वर की संतान हैं, और ये परमेश्वर की ओर से हमें मिला है, इसलिए वो हमारा है और वो हमसे कभी भी वापस नहीं लिया जाएगा। यानी जब तक हम इस संसार में जीवित है, यीशु मसीह पर विश्वास करने के कारण हम परमेश्वर की संतान हैं और हम हमेशा रहेंगे।
ये कभी बदल नहीं सकता, क्योंकि ये परमेश्वर ने दिया है और हमने अपने किसी भी काम के द्वारा इसको नहीं कमाया था। परमेश्वर ने अपनी इच्छा से हमें ये पदवी दी है या ये पद, ये स्थान हमें दिया है। उसके बाद क्या लिखा है? अब मैं आपको अपना परिचय करा रहा हूँ या अपनी पहचान बता रहा हूँ, और मैं सिर्फ आपको ही नहीं, मुझे भी, अपने आप को भी, खुद को भी बता रहा हूँ कि ये मेरी पहचान है। और ये पहचान मुझे क्यों मिल रही है या क्यों मिली है? क्योंकि मैंने यीशु मसीह के उस बलिदान को, जैसे अभी हमने एक गीत में गाया था, जो क्रूस पर कुर्बान है, जो क्रूस पर कुर्बान हो गया वो मेरे लिए किया। जो जख्म, जख्म जो, जो यीशु मसीह के शरीर पे हम देखते हैं वो मेरी वजह से, यानी मेरे गुनाहों के कारण। पवित्र शास्त्र में लिख-, लिखा है, नया नियम में लिखा है कि जितनी भी बातें हमारे खिलाफ थी, जितने भी हमारे सर पे या हमारे जीवन को लेके परमेश्वर के डेटाबेस में जितने भी हमारे खिलाफ पाप थे, यानी हमने जितने भी पाप किए थे बचपन से लेके यीशु मसीह को, यीशु मसीह के बारे में सुनने तक, वो सारे के सारे पाप जो है परमेश्वर ने उस समय, जिस समय मैंने विश्वास किया, जिस समय आपने विश्वास किया, मेरे जीवन से और आपके जीवन से हटा दिया हमेशा के लिए। यानी आज के युग की भाषा में बोलूं, यीशु मसीह ने डिलीट बटन दबाया और सारे पाप जो है आपके जीवन से हट गए हैं। आप पापी जो टैग, जो लेबल आपके जीवन से जुड़ा हुआ था, जो लगा हुआ था, वो हट गया, वो बिल्कुल खत्म हो गया और उसके जगह पे एक नया लेबल लग गया कि अब आप एक संत है, क्योंकि परमेश्वर ने आर-, आपके सारे पापों को माफ कर दिया। ये हमारी पहचान है और इस पहचान में हमें बने रहना चाहिए, हमें मालूम होना चाहिए और इस पहचान के अनुसार हमें चलते रहना चाहिए। इसलिए परमेश्वर जोर दे के कह रहा है कि देखो कि मैंने तुम्हें कितना प्यार किया है कि मैं तुम्हें अपना बच्चा कहता हूं और तुम हो भी। ऐसा नहीं कि सिर्फ परमेश्वर हमें, हमें सिर्फ शांति देने के लिए कहता है कि, कि तुम मेरे बच्चे हो, हम हैं भी। इसमें एक और बात है ध्यान देने की, इस कारण संसार हमें नहीं जानता। ये दुनिया जो है, ये दुनिया से मतलब इस दुनिया की जो प्रणाली है, यहाँ की जो संस्कृति है, जो जिन सिद्धांतों और, और प्रक्रियाओं से ये दुनिया या वे सिद्धांत और प्रक्रियाएं जो इस संसार को नियंत्रित करती है, उसके कारण लोग हमें नहीं पहचानते, लोग समझ नहीं पाते हमें।
इस दुनिया के अनुसार, इस इस संस्कृति या इस प्रणाली के अनुसार जो लोग चलते रहते हैं, वो हमें नहीं पहचान पाते कि हम उनसे अलग क्यों हैं। और पवित्र शास्त्र साफ रीति से यह कहता है कि इस कारण क्योंकि हम परमेश्वर की संतान है, क्योंकि हम परमेश्वर की संतान होने के कारण हमें बदलाव, हमारे अंदर बदलाव आ चुका है, लोग, दुनिया के लोग हमें नहीं समझ पाते क्योंकि वो अभी परमेश्वर को भी नहीं समझ पाते। लेकिन फिर जोर जोर दे के परमेश्वर हमसे कहता है दूसरा पद में, हे प्रियो, देखिए कितना प्यार है परमेश्वर के पास हमारे लिए कि हमें कैसे वो पुकारता है, हे प्रियो, अब हम परमेश्वर की संतान हैं। और ये जानकर और खुशी नहीं आती आपके जीवन में या आप में कि अब है हम परमेश्वर की संतान, जब हम बूढ़े हो जाएँगे तब नहीं, या जब हम मरने पर होंगे तब नहीं, या हमारे मरने के बाद नहीं, अब हम परमेश्वर की संतान है। अब आज की तारीख में 2020 में, और ये कभी बदलेगा नहीं, यानी जब तक हम इस पृथ्वी पर जीवित है हम परमेश्वर की संतान हैं। हमें कुछ करने की जरूरत नहीं परमेश्वर की संतान होने के लिए, हम हो चुके हैं क्योंकि हमने यीशु मसीह के उस बलिदान पर विश्वास किया। लोग अलग-अलग किस्म के यत्न करते हैं, कुछ लोग भक्ति मार्ग को अपनाते हैं, कुछ लोग कर्म मार्ग को अपनाते हैं, तभी कोई गारंटी नहीं है कि उनको मुक्ति मिलेगी, उनको मोक्ष मिलेगा या उनको उद्धार मिलेगा, कोई गारंटी नहीं है। लेकिन परमेश्वर हमसे इतना प्यार करता है कि यीशु मसीह पर विश्वास करने के द्वारा उस समय, जिस समय हम विश्वास करते हैं, हमें मुक्ति मिल जाती है, हमें उद्धार मिल जाता है। यानी हमें आने वाले समय के लिए परमेश्वर वायदा नहीं करता है कि, कि जब तुम मरने वाले होंगे तब तुझे, तुम्हें मुक्ति मिल जाएगी या, या मरने के बाद मिल जाएगी। परमेश्वर तुरंत हमें मुक्त कर देता है कि हम मरने के बाद नरक पे नहीं जाएँगे, हम अनंत जीवन में प्रवेश करेंगे, परमेश्वर के संग होंगे, परमेश्वर के पास होंगे। ये गारंटी परमेश्वर देता है। और वो किस तरह से गारंटी देता है? वो हमें बना देता है, हमें मुक्ति दे देता है। अब वो मुक्ति जो हमें मिली है, जो आनंद, आनंद जीवन हमें मिला है, वो हमसे कभी भी छीन लिया नहीं जाएगा, हमसे कोई ले जा नहीं सकता उस बात, उस सत्य को, वो हमेशा हमारा ही है।
देखिए कितना, कितनी अच्छी बात है, कितना परमेश्वर हमसे प्यार करता है। और परमेश्वर के, परमेश्वर की संतान होने के कारण हमारे पास कुछ अधिकार है, जिसके विषय में भी हम अध्ययन कर चुके हैं कि परमेश्वर के बच्चे होने के नाते हम परमेश्वर के पास जा सकते हैं और परमेश्वर को पिता कह के हम पुकार सकते हैं और बच्चों के समान हम पिता से मांग सकते हैं और हियाब के साथ हम उसके सिंहासन के पास जा सकते हैं और वहां पर हमें डांट नहीं मिलती, हमें परमेश्वर देख के नाराज नहीं होता, बल्कि वो हम पर करुणा दिखाता है और हम पर अन, हमें अनुग्रह देता है, यानी हमें हेल्प, हमें, हमें मदद मिलती है परमेश्वर की ओर से। परमेश्वर के पास जब हम जाते हैं बच्चे होने के कारण, हमने जब विश्वास किया, मैंने कहा कि हमारे सारे पाप जो है हमारे जीवन से हटा दिया, हमें माफी मिली। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसके बाद हमने आज तक कोई पाप नहीं किया। हम करते रहते हैं, खूब पाप करते हैं हम, लेकिन उन पापों के बावजूद जब हम परमेश्वर के पास जाते हैं ना, बच्चे होने के कारण और वो हमारे पिता होने के कारण, वो अपना चेहरा नहीं मुड़ता कि मैं तुझे देखना नहीं चाहता क्योंकि तूने बहुत पाप किया है। वो हमें, हम पर तरस खाता है, हम पर करुणा दिखाता है और हमारी प्रार्थनाओं को सुनता है और फिर हमारी सहायता करता है, हमें जवाब देता है। ये बच्चा होने से फायदा है, परमेश्वर की संतान होने का एक फायदा है, एक अधिकार है और ये भी परमेश्वर की ओर से दिया हुआ है। अभी हमें नहीं मालूम, आगे हम पढ़ते हैं और ये इसको पढ़ के हम फिर रुक जाएंगे, आज के अध्ययन को हम समाप्त करेंगे। हमें बताया गया कि हे प्रियो, अब हम परमेश्वर की संतान हैं, लेकिन अभी तक ये प्रकट नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे, आने वाले दिनों में हम क्या कुछ होंगे, या अंत में हम क्या होंगे, या यहाँ से इस संसार का जीवन खत्म होने के बाद हम क्या-क्या होंगे, वो पूर्ण रूप से परमेश्वर ने अभी प्रकट नहीं किया। और क्योंकि परमेश्वर ने प्रकट नहीं किया हमें नहीं मालूम, लेकिन वर्तमान को लेके एक बात हमें अच्छी तरह से मालूम है कि हम परमेश्वर की संतान है। हमारे पास ये हक है कि हम परमेश्वर को पिता करके पुकार सकते हैं, हम उसके सिंहासन के पास जा सकते हैं आपके साथ, और हमें जो जरूरत है, जो कुछ भी हमें चाहिए वो मिलता रहेगा। ये हमारे लिए, हमा-, हमारे, हमारे लिए परमेश्वर की ओर से गारंटी है। लेकिन एक और बात भी है, इतना जानते हैं, आगे पढ़ते हैं, इतना जानते हैं कि जब वे प्रकट होगा तो हम उसके समान होंगे। जिस दिन यीशु मसीह बादलों पर प्रकट होगा हमें यहां से ले जाने के लिए, तब हम भी परमेश्वर के समान हो जाएंगे। हमारे, हमारे शरीर बदला, बदल जाएंगे और हमें भी बहुत ज्यादा परिवर्तन आएगा कि हम परमेश्वर के साथ जैसे हो जाएंगे। लेकिन फिलहाल हम मनुष्य की तरह यहाँ पर रहते हैं, परमेश्वर के संतान बन के यहाँ रहते हैं, इस आशा के साथ, इस उम्मीद के साथ कि जिस दिन यीशु मसीह प्रकट होगा हम बदल जाएंगे और हम यहाँ से चले जाएंगे। और क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसा वो है। यीशु मसीह को उस दिन हम देखेंगे, यीशु मसीह के सामर्थ्य को हम देखेंगे, यीशु मसीह के प्यार को उस दिन और भी गहराई से हम पहचानेंगे। ये सब आने वाले समय की बात है, लेकिन वर्तमान में एक और बात है जिसको हमें समझने की जरूरत है। तीसरा पद में लिखा है कि और जो कोई उस पर ये आशा रखता है, यानी हर व्यक्ति जिसने यीशु मसीह पर विश्वास किया उसको ये आशा रखने की जरूरत है कि एक दिन यीशु मसीह बादलों पर प्रकट होगा और हम सब बदल जाएँगे, हमें नया शरीर मिलेगा और हम यहाँ से चले जाएँगे। ये आशा हमारे पास होनी चाहिए, क्योंकि जिसके पास ये आशा है उसके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आता है इस वर्तमान की जिंदगी में। और वो किस तरह का परिवर्तन है? लिखा है कि वे अपने आप को वैसा ही पवित्र करता है ऐसा वे पवित्र है, यानी जिस तरह यीशु मसीह पवित्र है, वो लोग जिन्होंने यीशु मसीह पर विश्वास किया और फिर ये आशा रखता है कि जब यीशु मसीह आएगा मैं यहाँ से चला जाऊँगा या चली जाऊँगी, मैं यीशु मसीह के साथ रहूँगा या रहूँगी। जिनके पास ये आशा है, तो वर्तमान में हमें ये बात मालूम हो जानी चाहिए कि हम परमेश्वर की संतान हैं और परमेश्वर ने हमसे इतना प्रेम किया है, हम हमेशा उसकी संतान हैं। और भविष्य के लिए हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि जिस दिन यीशु मसीह दिखाई देगा बादलों में, हम यहाँ से चले जाएँगे। और जिनमें ये आशा है, यानी जितने भी मसीही लोग, जितने भी विश्वासी, जितने भी यीशु मसीह के चेले इस बात को ध्यान में रखते हुए जीते हैं, उनमें ये बदलाव आता है कि वो अपने आप को पवित्र करता है। जब हम कहते हैं ना कि हम परमेश्वर की संतान हैं, तो सबसे पहले हमारे मनुष्य होने के नाते हमारे मन में ये इस तरह के विचार आते हैं कि अगर हम परमेश्वर की संतान हैं तो फिर ठीक है, परमेश्वर हमारा पिता है, तो जो चाहिए हम मांग सकते हैं। बिल्कुल सच है, मांग सकते हैं। हम उन सिर्फ उन बातों पर ध्यान देते हैं। लेकिन पवित्र शास्त्र क्या सिखाता है? हमें भविष्य की बातों पर भी ध्यान देने की जरूरत है। और जब हम भविष्य की इस बात पर ध्यान देते हैं कि यीशु मसीह आएगा और हमें ले जाएगा, तो हम अपने आप को पवित्र करेंगे। यहाँ पर परमेश्वर आपको ये आदेश नहीं दे रहा है कि अगर तुमने मुझ पर विश्वास किया है, अगर तुमने यीशु मसीह के उस काम को स्वीकार किया है, तो तुझे अपने आप को पवित्र या शुद्ध रखने की जरूरत है। नहीं, परमेश्वर ऐसा कोई आदेश नहीं दे रहा है। लेकिन परमेश्वर ये एक सच्चाई आप पर प्रकट कर रहा है कि यदि आप यीशु मसीह के चेले हैं, यदि आपने यीशु मसीह के उस उस बलिदान को स्वीकार किया है और उसके बाद उसके पीछे चलने का निर्णय लिया है, तो आपके पास ये आशा भी होनी चाहिए। और यदि आपके पास आपके पास ये आशा है तो आप स्वयं ऐसा करेंगे, अपने आप को शुद्ध बना के रखेंगे, यानी आपके मन में शुद्ध विचार होंगे।
जब आपके मन में शुद्ध विचार होंगे, जब पवित्र विचार होंगे, आपके मुँह से शुद्ध बातें यानी पवित्र बातें निकलेंगी और आपके व्यवहार में पवित्रता ही दिखाई देगी। परमेश्वर आपको ऐसा करने के लिए नहीं कर रहा है, परमेश्वर बता रहा है कि क्या हो सकता है अगर वो आशा हमारे पास है तो। तो हमें क्या करना चाहिए? इसलिए मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि इस पूरे हफ्ते आज से लेके नेक्स्ट संडे तक हर रोज आप इस सच्चाई पर थोड़ा सा विचार कीजिए कि हम परमेश्वर की संतान हैं। क्योंकि शुरुआत में हमने देखा था ना, परमेश्वर कहता है कि देखो, तो देखना कैसे है? इन आँखों से नहीं, आप मन से देखिए, विचार कीजिए और आपको और भी समझ मिलेगी इस सच्चाई को लेके। और फिर इसका, और ये काम आप रोज करेंगे। जब आप सुबह उठेंगे तभी दो मिनट आप स्पेयर कर सकते हैं, सोने से पहले भी दो तीन मिनट आप स्पेयर कर सकते हैं। जो लोग ज्यादा समय दे सकते हैं वो ज्यादा दीजिए, नहीं तो दो तीन मिनट इस पर विचार कीजिए। और आप देखेंगे, जब आप इस बात पर विचार करेंगे कि आप परमेश्वर की संतान हैं, और फिर इस बात पर भी विचार करेंगे कि हमें यहाँ से जाना है एक दिन, यीशु मसीह बादलों पर प्रकट होगा, हम यहाँ से इस शरीर में नहीं, नया शरीर में यहाँ से हम उड़ के परमेश्वर के पास जाएँगे। उस आशा पर भी विचार कीजिए और फिर देखिए आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव आता है और उन बातों को नोट कीजिए। जो भी आप अपने मन में, अपने जीवन में और दूसरों की ओर से जो बदलाव आप, आपके, आपके जीवन में देखेंगे, दूसरों के बर्ताव में क्या परिवर्तन आता है, आपको क्या-क्या आशीषें मिलती है या नहीं मिलती है, इन सब बातों पर गौर कीजिए। और अगले संडे जब हम इकट्ठा होंगे हम इस बारे में चर्चा करेंगे, यानी मैं आपको समय दूँगा और आप दो तीन शब्दों में बता सकेंगे कि आ, मैंने इन बातों पर विचार किया, डेली विचार किया और उसके बाद मेरे साथ ये सब हुआ। और उससे हमें पता चलेगा कि हमारी पहचान को जानने से, यानी अपने आप को खुद को पहचानने से क्या परिवर्तन आता है, ये हमें पता चलेगा। तो परमेश्वर की आशीष आप सभी लोगों के साथ रहे। मैं एक बार प्रार्थना करना चाहता हूँ। हम आँखों को बंद करते हैं, परमेश्वर पर अपना ध्यान ले लाते हैं और परमेश्वर को, यीशु मसीह को आदर देते हुए हम सरों को झुकाते हैं। और प्रभु यीशु मसीह, तेरा धन्यवाद इन सब बातों के लिए जिस पर हमने आज ध्यान दिया। धन्यवाद परमेश्वर कि हम आज तेरी संतान हैं और ये पदवी और ये टाइटल हमें या ये स्थान हमें इसलिए नहीं मिला कि हमने कुछ काम किया था, हम पापी थे और हम अपने पापों और अपराधों के कारण तुझसे बहुत दूर थे प्रभु। हम आशाहीन थे, हम हम हमारे अंदर परमेश्वर के प्रति बिल्कुल भी कोई प्यार नहीं था। उस समय प्रभु यीशु मसीह तूने क्रूस पर अपना जीवन दिया और हमें इतना बड़ा स्थान दिया, इतना बड़ा आदर के योग्य स्थान दिया कि हम तेरी संतान हैं आज। पिता परमेश्वर, धन्यवाद तेरा। और मैं प्रार्थना करता हूँ कि जितने भी लोग इस समय इस ऑनलाइन मीटिंग में है और जितने लोग इन टीचिंग्स को या इस इन बातों को ऑडियो या वीडियो में सुनेंगे या देखेंगे प्रभु, उन पर भी ये आशीष हो कि कि हम सभी लोग परमेश्वर, हम सब इस आशा को रखते हुए और इस आशा को रखने के कारण कि यीशु मसीह एक दिन बादलों पर आएगा और हम यहाँ से चले जाएँगे, आ, हमारे मन में हमारे विचार पवित्र रहेंगे, हम अपने पिता के समान सोचेंगे, बातें करेंगे और व्यवहार भी करेंगे, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। अभी मैं जब प्रार्थना कर रहा था मुझे एक बात ध्यान आई कि जब हम कहते हैं ना कि हम परमेश्वर की संतान है या पवित्र शास्त्र हमें सिखाता है कि हम परमेश्वर की संतान है, तो जाहिर है कि हम परमेश्वर के समान सोचना शुरू करेंगे, परमेश्वर के समान बात करना शुरू करेंगे और परमेश्वर की तरह व्यवहार करना शुरू करेंगे। क्योंकि आप ये बात जानते हैं कि बच्चे जो है अपने माता-पिता के जैसे बातचीत करते हैं, उन यानी उनमें माता-पिता में जो विशेषताएँ हैं वो बच्चों में भी आ जाती हैं, बच्चों में दिखाई देती है। इसी तरह हम जो परमेश्वर के बच्चे हैं, हमें परमेश्वर के गुण दिखाई देंगे। हमारे सब शुरू होगा विचारों के द्वारा, फिर हमारी बातचीत में और फिर व्यवहार में।